भाई वो खिलाड़ी बदनसीब ही होगा जो पाकिस्तान क्रिकेट के लिए खेल रहा हो और उसको इंजरी हो जाए। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि पाकिस्तान क्रिकेट में ना एक इतिहास है खिलाड़ियों का कि अगर किसी को एल्बो इंजरी हुई है तो पैर का ऑपरेशन कर देंगे। ये होता रहा है भाई, किसी को कुछ समझ में नहीं है कि करना क्या है। Ihsanullah का एक लेटेस्ट एग्जाम्पल है, उस बंदे का एल्बो डिसलोकेट हुआ था, ठीक है, और उसकी सर्जरी हुई पाकिस्तान में, और इतना घटिया सर्जरी रहा, अनसक्सेसफुल तो रहा ही रहा है, लेकिन जो एल्बो इंजरी का जो सर्जरी है उसकी, उसको वो ठीक ढंग से किया ही नहीं गया। तो जितना आ, सही करना था वो उससे ज्यादा खराब कर गया, ठीक है। अब उसके बाद लाहौर में वो बंदा रह रहा था, तो Multan Sultans ने उनका इलाज कराने के लिए बहुत ज़्यादा दिलचस्पी उन्होंने दिखाई हुई थी, अपना नाम कमाने के लिए कि देखो भाई मैं तो इलाज करवा रहा हूँ ये वो। और ख़बर ये सुनने को आए कि लाहौर में जो है वो रह रहा था, तो PCB उसको रहने के लिए रेंट पे जो है ना वो पैसे पे कर रहा था, मतलब कुछ एकोमोडेशन का वो फाइनेंस कर रहा था। भाई अब ये खबर सच है या गलत है, या फिर Multan Sultans उसको खर्चे दे रहा था, जो कुछ भी हो, ठीक है। मेरा ये कहना है कि पाकिस्तान पहला Multan Sultan का खिलाड़ी नहीं है वो, पहला पहला खिलाड़ी है Ihsanullah पाकिस्तान क्रिकेट का, पाकिस्तान टीम का वो पहला खिलाड़ी, बाद में फ्रेंचाइज आएगा, पहले नेशनल टीम, बाद में फ्रेंचाइज आएगा, ठीक है। अब अली खान तरीन जो है Multan Sultans के जो ओनर है, उन्होंने तो जिम्मेदारी उठा ली थी जब अनसक्सेसफुल हुआ इनका सर्जरी, तो बोला कि भाई मैं अपने खर्चे पे लेके जाऊंगा इसको, PCB बस जो है वीजा दिलवा दे, हम खुद लेके जाएंगे इनको, ठीक है। ये उनका अली खान तरीन का कहना यह था। अब क्या है, मुझे हैरानी इस बात का है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को ये जिम्मेदारी उठानी चाहिए। मान लीजिए कि आज हार्दिक पांड्या इंजर्ड हो जाए या विराट कोहली इंजर्ड हो जाए, तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर थोड़ी इलाज करवाएगा भाई, वो तो बीसीसीआई का काम है ना इलाज करवाने के लिए कि उनको एनसीए लेके जाना है या फिर सर्जरी, कोई मेजर सर्जरी करवानी है तो उसको चलो बाहर ऑस्ट्रेलिया लेके जाना है, न्यूजीलैंड लेके जाना है, इंग्लैंड लेके जाना है, कहीं लेके जाना है, वो तो बीसीसीआई खर्चा करे क्योंकि आपका वो कॉन्ट्रैक्टेड प्लेयर है ना। और दूसरी बात ये कि Ihsanullah का ये प्लान था कि मैं टी ट्वेंटी विश्व कप खेलूं, ये जो अपकमिंग होने वाला है बस दो महीने के बाद, भाई वो अब चैंपियंस ट्रॉफी पर भी आफत है उसके, जो नेक्स्ट ईयर चैंपियंस ट्रॉफी होने वाला है ना, शायद वो भी ना खेल पाए। मतलब उसके career का लगभग में आपने डेढ़ साल जो है ना बर्बाद कर दिया, दो साल।
बर्बाद होने वाला है और उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? कोई नहीं लेगा, क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में जिस टाइम Ihsanullah को चोट लगी थी, जिस टाइम, उस समय चेयरमैन कोई और था और उतने में तीन चार चेयरमैन तो बदले जा चुके हैं। तो आप किस पर उंगली उठाओगे, किस पर उंगली उठाओगे? और जो चेयरमैन उनके टाइम पे था उनसे अभी पॉडकास्ट करवा लीजिए या लिखवा लीजिए, वो बोलेगा भाई देखो PCB तो ऐसा है, PCB वैसा है, जबकि वो खुद वहाँ पे चेयरमैन बना हुआ था। अब आप ये भी नहीं कह सकते कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वो गरीब बोर्ड है। भाई चौथे नंबर पे आता है अमीरी में, चौथे नंबर पे आता है, पहले पे इंडिया है, दूसरे पे शायद ऑस्ट्रेलिया है और तीसरे पे इंग्लैंड है और चौथे पे ये है आपका पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है। तो कहाँ से गरीब हो गया? गरीब है ही नहीं, पैसा बहुत ज़्यादा है, लेकिन पता नहीं खर्च कहाँ करना है, कैसे करना है, सब अपने अपने पॉकेट में लिए जा रहे हैं। इतना ज़्यादा तमाशा बना के रख दियो। बताओ, एक Ihsanullah जैसा प्लेयर जो आपका डेढ़ सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बॉल वो लगातार वो बंदा कर रहा था, अफगानिस्तान वाली सीरीज में आपने उसको खिलवाया भी, और आज क्या किया आपने? कहीं नामो निशान नज़र नहीं आ रहा है। धीरे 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 गुमनामी के अंधेरे में ऐसे ही जीने लगता है और है से था बनने में टाइम नहीं लगता है। खिलाड़ी ऐसे ही तो बर्बाद होते हैं और खिलाड़ियों को बर्बाद करने में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से ज़्यादा महारत किसी को हासिल नहीं है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इस मामले में चेयरमैन है कि किस खिलाड़ी को कब बर्बाद करना है, आप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से पूछें और कैसे करना है। तो it's very sad, it's very sad. किसी भी प्लेयर के लिए ये चीज़ तो ना हो। अब जो लोग खेल रहे हैं वो यही दुआ करेंगे कि वो कभी जो है ना उनको इंजरी ना हो, क्योंकि उनको इंजरी होगी तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अगर उसका ट्रीटमेंट करवाएगा तो ऐसे ही ऐसे ही लोगों से ट्रीटमेंट करवाएगा, मदरसा छाप और क्या कहते हैं आप, झोला छाप डॉक्टर वगैरह से, और career आप तबाह कर डालेंगे। जो इलाज इनका पूरी तरह से फिट होना चाहिए था इस बंदे को नेक्स्ट छः महीने में, अब डेढ़ साल होने वाला है और वापस आते आते इसको दो ढाई साल का टाइम लग जाएगा और तब तक में इसका पीक टाइम ही खराब, खत्म। अब बताइए क्या होगा, कैसे भला होगा प्लेयर का? हद है यार।